Chandrayaan-3 विक्रम लैंडर के इस उपकरण ने काम करना शुरू किया, इसरो ने दिया बड़ा अपडेट। ईशान मून भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने शुक्रवार को कहा कि Chandrayaan-3 लैंडर के एक उपकरण ने चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के पास स्थान मार्कर के रूप में काम करना शुरू कर दिया है। इसरो ने एक बयान में कहा कि Chandrayaan-3 लैंडर पर लगा लेजर रेट्रो रिफ्लेक्टर एरे एलआरए ने काम करना शुरू कर दिया है। Chandrayaan-3 को लेकर बड़ा अपडेट आया सामने। बयान में कहा गया है कि अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा के लूनर रिकॉनिसेंस ऑर्बिटर एलआरओ ने 12 दिसंबर 2023 को परावर्तित संकेतों का सफलतापूर्वक पता लगाकर लेजर रेंज माप हासिल किया। इसरो ने कहा, एलआरओ पर लूनर ऑर्बिटर लेजर अल्टीमीटर लोला का इस्तेमाल किया गया। अवलोकन चंद्रमा की रात के समय हुआ, जिसमें एलआरओ Chandrayaan-3 के पूर्व में बढ़ रहा था। चंद्रमा की सतह पर दशकों तक चलने के आसार अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के तहत नासा के एलआरए को Chandrayaan-3 विक्रम लैंडर पर समायोजित किया गया था। इसमें एक अर्धगोलाकार ढांचे पर आठ कोने वाले घन रेट्रो रिफ्लेक्टर शामिल हैं। यह उपयुक्त उपकरणों के साथ परिक्रमा करने वाले अंतरिक्ष यान द्वारा विभिन्न दिशाओं से लेजर की सुविधा प्रदान करता है। लगभग 20 ग्राम वजनी ऑप्टिकल उपकरण को चंद्रमा की सतह पर दशकों तक चलने के लिए डिजाइन किया गया है। दक्षिणी ध्रुव के पास उतरा Chandrayaan-3 के विक्रम लैंडर इसरो न कहा कि 23 अगस्त 2023 को चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के पास उतरा Chandrayaan-3 के विक्रम लैंडर का तब से लोला से संपर्क है। बयान में कहा गया है कि चंद्र अन्वेषण की शुरुआत के बाद से चंद्रमा पर कई एलआरए तैनात किए गए हैं। Chandrayaan-3 पर एलआरए एक लघु संस्करण है। ये वर्तमान में दक्षिणी ध्रुव के पास उपलब्ध एकमात्र एलआरए है। इसरो ने कहा, Chandrayaan-3 के विक्रम लैंडर पर नासा का एलआरए दीर्घकालिक जियोडेटिक स्टेशन और चंद्र सतह पर एक स्थायी मार्कर के रूप में काम करना जारी रखेगा, जिससे वर्तमान और भविष्य के चंद्र मिशन को लाभ होगा। बयान में उल्लेख किया गया कि इस माप से अंतरिक्ष यान की कक्षीय स्थिति के सटीक निर्धारण में सहायता मिलेगी। इसके अलावा चंद्रमा की गतिशीलता, आंतरिक संरचना और गुरुत्वाकर्षण विसंगतियों से।